तो नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज आपका स्वागत करता हूं फिर से एक बार मेरे चैनल Mi gaming में। और जो कोई दोस्त मेरा इस चैनल में अभी नया है, इस आवाज़ को नया सुन रहा है, तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को, प्रेस कर देना बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो के लिए। तो यार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे पबजी के जो lag फिक्स हो करने हैं और कुछ जो आपके फ्रेम रेट कम है उनको कैसे बढ़ाएं, तो हम उस बारे में बात करेंगे। तो आप लोग सब सोच रहे होंगे कि ये यार जी एफ एक्स टूल के बारे में बताएगा, तो हाँ भाई जी एफ एक्स टूल के बारे में तो मैं बताऊँगा, क्योंकि उसके बिना तो आप अपने FPS नहीं बढ़ा सकते, ठीक है, कॉमन सेंस वाली बात है। और दूसरी बात यह है कि मैं जी एफ एक्स टूल के बारे में, ऐसे जी एफ एक्स टूल के बारे में बताऊँगा जिससे आपकी आईडी बैन नहीं होगी और आपका फ़ोन जो है वो ज़्यादा हीट नहीं करेगा। क्योंकि आपको जो नॉर्मल जो जी एफ एक्स टूल करके आप अगर सर्च करोगे तो आता है वो, ठीक है, पेचकस पूचकस नट मुट बना हुआ, उसमें एक आदमी खड़ा रहता है, लेकिन उससे भाई आईडी भी बैन हो रही है और वो हीट भी काफ़ी करता है, बैटरी काफ़ी कंजम्पशन करता है। तो यार मैं आपको सिंपली एक ऐसा ऐप बताऊंगा जिससे कि आपकी बैटरी भी कम जाएगी और यार आपके FPS भी अच्छे आएंगे और आपका गेम lag भी नहीं करेगा। तो ट्राई ज़रूर करना, अगर अच्छा लगे तो यार लाइक कर देना और शेयर कर देना, लेकिन ट्राई ज़रूर करना एक बार, उसके बिना भाई डिसलाइक ठोक के मत जाना। तो दोस्तों यार मैं अपने मेन अकाउंट में आ चुका हूँ और मैं मेन अकाउंट में ही आपको अप्लाई करता हूँ, क्योंकि मैं अपने मेन अकाउंट में इससे खेलता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी है हाई ग्राफिक और मेरा मोबाइल है M I note seven S जो कि थर्टी FPS सपोर्ट है ओनली, ठीक है। मैं इसी से स्ट्रीम करता हूँ, इसी से वीडियो बना के एडिट करके सब कुछ डालता हूँ। तो मैं सिंपली आप ऊपर देख सकते हो अभी तीस FPS आ रहे हैं, थर्टी FPS तो इतने ही आते हैं, ठीक है, उससे ऊपर नहीं आते हैं, मोबाइल मतलब कुछ नहीं करता, ठीक है। और दूसरी बात है, आपको एक भक्त नाम का ऐप सर्च करना है खाली प्ले स्टोर पे, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है ये, ठीक है। भक्त ऐप डाउनलोड करके आपको मतलब इंस्टॉल करना है, उसके बाद उसको सिंपली ओपन कर लेना है। वहाँ से ओपन करने के बाद आपको यार यही सारी setting रखनी है, क्योंकि अगर आप इस setting को हाई करोगे ना, ऊपर जो ग्राफिक क्वालिटी है, तो उसके लिए यार अच्छा फ़ोन चाहिए, और अगर अच्छा फ़ोन होता तो आप इस जी एफ एक्स टूल का यूज़ ही नहीं करते। आपको मैं मेनली क्या करना है, आपको फ्रेम रेट सिक्सटी FPS करने हैं और कलर जो है कलर स्टाइल कलरफुल कर लो बस, ठीक है। और बाकी सारा कुछ लो रहने दो और एक साउंड क्वालिटी हाई रख लो, ठीक है। और बाकी सब कुछ आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप सब कुछ छोड़ोगे, छेड़ हाई करोगे तो भाई वो फ़ोन lag होगा। उसके बाद आपको सिंपली अप्लाई करके उसको रन कर देना है और यहाँ पे रन होने के बाद आपका गेम जो है वो ओपन हो जाएगा। तो यार दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे ना तो प्लीज़ यार शेयर कर देना। 850 सब्सक्राइबर्स कंप्लीटेड हो गए हमारे, ठीक है। आपको ही 900 करवाने हैं, बहुत जल्दी मज़ा आ जाएगा कतई। और उसके बाद मतलब आप जैसे आपने कहा है कि अभी Lag फिक्स की वीडियो बनाओ, ठीक है, कुछ जी एफ एक्स के वीडियो ऊपर वीडियो बनाओ, तो मैं वही बना रहा हूँ। और उसके बाद आप जो वीडियो बोलोगे मैं वो बनाऊँगा, बस कुछ सही सी वीडियो बताना।
तो आप अब देख सकते हो यार जी एफ़ एक्स लगाने के बाद मेरे सिक्सटी एफ़ पी एस आ गए हैं, ठीक है। और आप लोड देख सकते हो सी पी यू में पचास परसेंट है और जी पी यू में भी पचास परसेंट है। तो ऐसा नहीं है कि एक ही में ज़्यादा लोड पड़ रहा है, एक में कम लोड पड़ रहा है, ठीक है। अभी आप कह रहे हो आप सी पी यू में सेवेंटी फाइव परसेंट है, तो वो इसलिए क्योंकि जी पी यू यूज़ ही नहीं हो रहा है। जी पी यू होगा जब आप गेम खेलोगे तब यूज़ होगा, अभी तो मेरा सी पी यू ही यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ कि यार मेरे ग्राफिक्स जो हैं वो इंक्रीज़ हो चुके हैं। और मैं एक और बात बता दूँ भाई, फ्रेम रेट जो है वो गिरेंगे आपके कब, जब आपका मोबाइल हीट होगा। तो कोशिश करिए कि आपका मोबाइल ज़्यादा हीट ना हो, और हीट कैसे ना हो, आपका जो बैक कवर है भाई अगर वो प्लास्टिक का है, ठीक है, तो उसको निकाल दो, खेलते वक्त उसको निकाल दो, फ़ैन चला लो, ताकि आपका मोबाइल ज़्यादा हीट ना हो। क्योंकि अगर बैक कवर प्लास्टिक का है तो वो हीट ऑब्जॉर्व करेगा और वो रिलीज़ नहीं करता। अगर आपको पता हो, आपने साइंस पढ़ी हो, तो वो रिलीज़ नहीं करता हीट, तो वो एब्जॉर्ब भी करता रहता है और आपका मोबाइल मतलब कंटिन्यूसली हीट पे रहता है। तो बैक कवर हटाओ, ठीक है, उसके बाद आप फ़ैन चलाओ और उसके बाद आप जी एफ एक्स टूल लगा के खेलो, ठीक है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये मैंने कोई इतने बड़े काम नहीं बताए जिसमें आपको खर्चा हो कि बैक कवर निकालो और फ़ैन चलाओ। नॉर्मली आप करते होगे, फ़ैन चला के खेलते होगे, आपको खाली एक बैक कवर हटाना है उसका और फिर खेलना है, ठीक है, तो कोई बड़ी बात नहीं है। और अगर वीडियो यार अच्छी लगी हो ना तो यार शेयर कर देना, और नेक्स्ट वीडियो तक कोशिश करो कि मेरे 900 करवा दो प्लीज़, प्लीज़ दोस्तों प्लीज़। और वीडियो को देखते रहो, और आप ऊपर देख सकते हैं कि सीपीयू में कितना लोड आ रहा है, जीपीयू में कितना आ रहा है, सब कुछ देख सकते हैं। तो चलिए bye bye, tata, good day.